नगश्कार दोस्तों मेरा नाम शुबम दिशित मेरे चैनल टेक्टिव सेंट्रिक्स में दोस्तों आपका तहे दिल से स्वागत करता हूँ आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला एक और बहुत शांदार खेती के बारे में जिस खेती का नाम है दोस्तों जिरे नियम की खेती महस 95 दनों के अंदर दोस्तों तयार होने वाली ये खेती प्रति एकड़ कम से कम 40-45 लाग रुपे की आपको कमाई करवाने की गैरेंटी है दोस्तों ये जिरे नियम की खेती आज के हमारे एक पूरे वीडियो के सार्य दोस्तों शुरू करने से पहले आपको बता दूं अगर आपने मेरी जैनल को अब दक सब्सक्राइब की पास जल्दी से दोस्तों सब्सक्राइब कर लेजए क्वालिटी इसके अंदर होती है जिरे नियमी खेती के लिए अगर आप कभी भी जिरे नियमी खेती करना चाहते हैं तो इन दो वेराइटे को दोस्तों खेती कीजिए पैदावार भी दोस्तों आपके अच्छी होगी लागत भी दोस्तों आपको लगई कम पानी की जरूरत प बंदित दोस्तों तेल निकलता है इससे तेल सावन और कई साथ सॉंदर साइटम तमाकू पर्फ्यूम बड़े पैमाने पर दोस्तों बड़े-बड़ी कंपनिया दोस्तों इसका इस्तिमाल करती है इसलिए जिरेनियम की खेती आप प्रती एकड़ से लगवक पैतीस लाख दोस्तों फूल होते हैं किसी तरह कोई आयोवेरी कोई जड़ी दी नहीं है जरी नयम की दोस्तों मार्केट में फूल आपको कही सारे देखने होने मिल जाय है फूल है सबंथ होता है कमाल की दोस्तों इसके अदर खुषबू होती है यसकी वग Stall Barbies प्रॉम तमाभी बनाने वाली कंपनियां बड़े पेमाने पे जरीय नियम के फूनों का इस्तिमाल करती है इसलिए आपको इस खेटी से बहुत ज्यादा दोस्तों लाप हो सकता है उत्राखंड, बिहार, यूपी, एमपी, माराष्ट काई सारे इलाकों में बड़े पैमाने पर दोस्तों जिरीने में खेती की जा रही हो, किसान भाई हर सौधिन के अंदर, जानिकि आप मानके चलिए, पिंचल में से सौधिनों के अंदर पूरी तरीके से ये खेती मार्केट में इसकी में इसकी डिमांड है, जो प्रोड़क्ट दोस्तों इससे बनाई जाते हैं, वो डेली वेस्ट पर यूज़ किया थे, साबून है, परफ्यूम है, फॉंदर्स आइटम है, तबाख हुए है, और भी बहुत साही दोस्तों किसमें इससे बनाई जाती है, क बहुत ज्यादा लाब दायक साबित हो सकता है कमाल की दोस्तों इसके अंदर खोश्व मोजी उदूरती है इसके फूलों की लगबग एक क्लूमेटर दूर से आप जरी नहीं की फूलों ही खुश्व आराम से दोस्तों महसूस कर सकते हैं अगर आपके आसपास इस तरही खेती भी आराम से की जा रही है तो अब इसकी खेती की बारे में दोस्तों तो शटेशा कर ले से छह सो से आठ सो पौधे आप प्रति एकड़ आराम से दोस्तों इसकी लगवार सकते हैं कॉही तरह की भूमी में आप जिरेनेने सबसे बढ़ात किसी बीतर जानवर दोस्तों इस खेती को नुकसान नहीं पहुचाता है जो भी इतनी बढ़िया इसमेल होती है हुआं कि उसके बढ़िया से जानवर जो है आप फी खेती के आसपास भटकेंगे तक नहीं खाना तो बहुत दोई की बार, 600 से लेके 800 पौदे आप बड़े आरम से लगा सकते हैं, मार्केट में लगवगा आपको 12-13 जार रुपे की मिल जाएंगे, अब चाहे तो इसके बीच भी ला सकते हैं, जिरेनियम के फूलों के बीच लगवगा 60 किलो बीचे को जबुद पड़े ही, आपको एक इतनी पैदावार दोस्तों आपकी होती है कि लगवगा 40-45 लाग रुपे की आराम से दोस्तों आपकी कमाई होती है, एक एकड़ में जिरेनियम के फूलों से, लागत आती है महद 15-20 या रुपे, गोबरी खात का दोस्तों विश्यस रूप से इस्तमाल कीजे, गोवग मु आप इस्तमाल कीजे के लिए लेकिन खात का दोस्तों विश्यस रूप से इस्तमाल करना आप शुड़ू करते हैं या पुरानी आप ने जिस जो भी तरह के आप खेती करते हैं उसकी पैदावार आप मिला लीजिए और आप जो तरीका मैंने आपको अपने वीडियों बताय है गौमूत्र का और गौवर एक खात का उसका इस्तमाल करने के बाद फिर आप मुझे बताईए कि कितनी पैदावार में बढ़ोत्री होती है तीस से लेके 35% दोस्तों आपके पैदावार में बढ़ोत्री होती इस बाती का इरेंटी मैं आपको दे रहा हूं अगर आप के अंदर तयार होने वाले दोस्तों ये खेती है 45 से 45 लाग रुपे के अभी कमाई करवादी 600 लेके 900 पौधे आप प्रतिय कड़ आराम से दोस्तों लगा सकते हैं कई सारे प्रोड़क्ट इससे बनाई आते हैं पर्फियूम तबाकू सौंदर आइटम साव उन कई सारे सब्सक्राइब कर लीजिये सब्सक्राइब के पास ही में जो बैल का बटर ने उसको जरूद आवादी से मेरे हर एक वीडियो की जानका दे सबसे पर आपके पास पहुंच सके तो यह था दोस्तों आज का वीडियो नमस्कार जैश्री राम एंड ठेंक्स पर वहुंचे